जय माता दी दोस्तों, आज हम बात करेंगे एन नेम वाले जातक का। सितंबर 2022 का समय कैसा रहने वाला है। इस समय सूर्य कर्क राशि से बाहर निकलकर सिंह राशि में प्रवेश कर जाएँगे। मंगल वृष राशि में रहेंगे। बुध पहले सिंह राशि में थे, लेकिन बाद में कन्या राशि में प्रवेश कर जाएँगे। गुरु यानी कि बृहस्पति मीन राशि में रहेंगे। मेरे प्रिय दोस्तों, ये था ग्रह गोचर का कुछ स्थिति। अब आइए हम ग्रह गोचर का मूल्यांकन करते हुए बात कर लेते हैं कि आपका भविष्य क्या कह रहा है। तो सबसे पहले मेरे प्रिय दोस्तों, हमें आप लोगों से विनम्र निवेदन है, अगर ये वीडियो आप लोग को सही लगे, आपके जीवन से मिले, तो प्लीज़ आप हमारे वीडियो को लाइक कर दें। दोस्तों, आपका एक लाइक और सब्सक्राइब हमें अगला वीडियो बनाने के लिए बहुत सा उत्साह प्रदान करता है। हमें उम्मीद है कि आप लोग हमें सपोर्ट भी करते चलेंगे। तो आइए वीडियो में हम आगे बढ़ते हैं। आपको कई सारे मुद्दे सुलझाने हैं और ये सभी काफ़ी महत्व मसले हैं। इन सब के चक्कर में आपको कम समय भी मिल पाएगा और आप इनमें फंसा हुआ महसूस महसूस करेंगे। इसके अलावा आज आपको कुछ ऐसी योजनाओं के बारे में पता चलेगा जो कुछ अलग ही दिखाई दे रही है। आज आप परेशानी के चलते कुछ ऐसा कह पाए या फिर कर सकते हैं जिसके लिए आपको बाद में पछताना पड़ सकता है। अनुशासन अच्छे स्वास्थ्य की कुंजी है। आप अब सब जंक फ़ूड नहीं खा रहे हैं तथा व्यायाम भी कर रहे हैं, लेकिन आपका तरीका ठीक नहीं है, इसलिए आपको इच्छित परिणाम प्राप्त नहीं हो रहे हैं। आपको इस सबसे अधिकतम लाभ प्राप्त करने के लिए एक निश्चित रूटीन बनाना होगा, तभी आपको इन सब का लाभ भी मिल जाएगा। यह महीना आपके लिए मिश्रित परिणाम देने वाला महीना साबित हो सकता है। इस दौरान आपके छठे भाव यानी कि रोग भाव का स्वामी बुध अपने स्व बुध अपने भाव के द्वादशा स्थान पर स्थित रहेगा, जिसकी वजह से स्वास्थ्य संबंधी समस्याओं का सामना कर पड़, करना पड़ सकता है। आपको सलाह दी जाती है कि इस अवधि में आप बाहरी का खान पान से परहेज करें। गुप्त रोग जैसी समस्याएँ भी आपको इस अवधि में परेशान कर सकती हैं। इस दौरान भाग दौड़ भरा समय आपको शारीरिक और मानसिक रूप से थकान भी दे सकता है। ऐसे में स्वयं के लिए समय निकालने की कोशिश करें ताकि शरीर को आराम मिल सके, अन्यथा इसी इसकी वजह से आप बीमार भी हो सकते हैं। इस महीने आपके छठे भाव यानी कि रोग भाव पर बृहस्पति की दृष्टि रहेगी, जिसकी वजह से इस दौरान आप स्वयं से पहले दूसरों की भलाई करने में नजर आ सकते हैं, जिसका प्रतिकूल प्रभाव आपके स्वास्थ्य पर पड़ने की आशंका है। ऐसे में आपको सलाह दी जाती है कि आप दूसरों की भलाई के चक्कर में स्वयं के स्वास्थ्य का नुकसान ना करें। आखिरी पंद्रह दिनों के दौरान सूर्य आपके पंचम भाव में स्थित रहेगा, जिसकी वजह से आपको इस दौरान किसी पुराने रोग से राहत मिल सकती है और साथ ही घर के किसी बुजुर्ग व्यक्ति के स्वास्थ्य में सुधार देखकर आप थोड़ा रिलैक्स महसूस कर सकते हैं। आपके दशम भाव का स्वामी शनि एकादशा भाव में गोचर करके इस महीने आपके द्वादशा भाव में वक्री अवस्था में स्थित रहेगा, जिसकी वजह से इस अवधि में अपने कार्य को लेकर भरपूर मेहनत करते नजर आ सकते हैं। पहले पंद्रह दिनों के दौरान आपके चतुर्थ भाव में सूर्य और शुक्र की स्थिति से आपके बिगड़े कामों में सुधार देखने को भी मिल सकता है। आइए अब हम बात कर लेते हैं कि आपका लव लाइफ और पारिवारिक संबंध कैसा रहेगा। प्रेम से संबंधित ग्रह अपने चरम सीमा पर हैं और इस कारण ये एक रोमांचक और साथ ही दीवानगी से भरा समय होने जा रहा है। इसका ज़्यादा से ज़्यादा लाभ लें। अपने साथी के साथ कुछ खास योजना बनाएं या उसे आश्चर्यचकित कर देने के लिए कुछ प्रयास करें और यकीन माने यही चीज़ बराबर उत्साह के साथ आपका भी साथी आपको वापस लौटाएगा। ये समय अपने प्यार के जीवन पर पूरा ध्यान समर्पित करने का समय है। आइए अब हम बात कर लेते हैं कि आपको धन का लाभ होगा या धन की हानि और आपका कैरियर कैसा रहेगा। आपने हाल ही में कोई परीक्षा दी है तो आपको सकारात्मक परिणाम प्राप्त हो सकता है। आपको कड़ी मेहनत और समर्पण का फल मिलेगा। आज आप वित्तीय योजना के बारे में जानेंगे। निवेश करने से पहले सही योजना पर अपने मित्रों और सहयोगियों से सलाह लें। प्रस्ताव आपके लिए अच्छा भी साबित हो सकता है। आपका दिन ऑफिस में भी बहुत अच्छा जाएगा। ग्रहों की ऊर्जा के प्रभाव के तहत आज आप अपने भीतर की आवाज़ को सुनने के लिए सक्षम हो पाएंगे। इन आवाज़ों को गहरे अर्थ को आप समझने की कोशिश करें और कोई भी बात घुमा फिरा करने से बचें। आपको ऐसी बातें नहीं करनी है। मेरे प्रिय दोस्तों, हमें उम्मीद है हमारा ये वीडियो आपको काफ़ी सब पसंद आया होगा। दोस्तों, हमारा ये वीडियो देखने के लिए आप सभी लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद।